जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम। साथियों, जैसे कि आप लोग फ्रंट पेज पर देख रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग में भर्ती आ चुकी है और भर्तियां आ ही रही है। तो साथियों, खुशखबरी है काफ़ी बच्चों के लिए। इसमें जो है 12th वाले भी, बीएससी वाले भी काफ़ी कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। हम लोग देखेंगे पूरा रूल बुक को, जानेंगे कि कौन से स्टेट वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जॉब प्लेसमेंट कहाँ मिलेगी, ये सारा कुछ ऑफिशियल अपडेट है। छः हज़ार प्लस ही वैकेंसीज आप सभी के लिए हैं और आप लोग फ्रंट पेज पर देख रहे हैं साथियों, आप सभी के लिए जो है नोटिफिकेशन मैंने लगाया है। तो बात करेंगे पूरे रूल बुक के ऊपर, कहाँ से फॉर्म आया है, किस तरीके से हम लोग फॉर्म फिल करेंगे, इसका ऑफिशियल जो आपको पीडीएफ है ओके, उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ में ही आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम samadhan study है और जो भी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर हर स्टेट की अपडेट मैं प्रोवाइड करता हूँ, चाहे एमपी, यूपी जो है ये हर स्टेट जो इंडिया के जितने भी स्टेट से जो वैकेंसीज निकलती है, चाहे वो फॉर्म निकलते हैं, चाहे तैयारी करने की बात हो, वो हर हम लोग जो है आपके समक्ष देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको और जानते हैं कितना बच्चा इस फॉर्म को फिल कर पाएगा। देखिए, Western Bengal health recruitment board only for official, मतलब ये ऑफिशियल है, ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से ये फॉर्म आया है। तो नीचे स्क्रॉल करिएगा, मैं इसका लिंक भी दे दूंगा। यहाँ पर देखिए एडवर्टाइजमेंट आपको दिख रहा है, तो यहाँ से मैं आपके लिए डाउनलोड करूँगा यहाँ पर, ठीक है। न्यू अभी अभी आए हैं तो मैंने सोचा आपके लिए बना दूँ। यहाँ पर, यहाँ पर देखिए एक तरफ नोटिस एडवर्टाइजमेंट, ये देखिए, ठीक है, ग्रेड टू के लिए है, G N M, A N M, nursing staff nurse के लिए है, ग्रेड टू के लिए है और मेडिकल ऑफिसर के लिए। तो मैंने क्लिक किया है तो अभी जो है रूल बुक आपके लिए डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब हम लोग इसमें देखेंगे, ये देखिए क्या है, स्टाफ नर्स है, ग्रेड टू है, ठीक है, और पोस्ट बीएससी नर्सिंग जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए है रिक्रूटमेंट ग्रेड टू, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए फॉर्म की बात करें, ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दे रखा है W W B H R B dot जो है इन, जो है नौ बारह से फॉर्म साथियों कल ही निकले हैं और तेईस बारह तक इस फॉर्म को आपको फिल करना है। ओके, ये सैलरी की बात करें, स्टार्टिंग सैलरी रहेगी सात हज़ार एक सौ रुपये और जो है ग्रेड पे जो है इसमें बहुत ही अच्छा ग्रेड पे है साथियों, ठीक है, और सैंतीस हज़ार छः सौ तक, और ग्रेड पे है कितना, छत्तीस सौ ग्रेड पे है। तो जो अप्रॉक्स आपकी सैलरी स्टार्टिंग जो जाएगी सत्ताईस हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये स्टार्टिंग सैलरी। साथियों बहुत ही शानदार तरीके से ये आपके लिए वैकेंसीज है, आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है।
देखिए यहाँ पर अलग अलग है, एक तो बेसिक बीएससी नर्सिंग है और एक तो आपका पोस्ट बीएससी नर्सिंग। जो आप लोग बेसिक करते हैं ना, जो मैं तैयारी करवाता हूँ वो बेसिक बीएससी नर्सिंग है और पोस्ट बीएससी नर्सिंग। और यहाँ पर बात करें चाहे एससी हो, एक्स सर्विसमैन हो, अलग अलग है, एसटी, एससी, ओबीसी, हर कैटेगरीज में जो ये Post आई है, ठीक है। ये देखिए ईडब्ल्यूएस में भी आई है। तो टोटल ये कितनी है, तो ये चौबीस सौ बयासी चौरासी, ठीक है। ये कितनी है, चौबीस सौ चौरासी है। यहाँ पर अलग अलग निकली है, ठीक है। ये तो चौबीस सौ चौरासी है और अभी तीन हज़ार अलग है, ठीक है। यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखिए इंडियन होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग होना चाहिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। एनी कॉलेज, कोई भी कॉलेज से होना चाहिए। यहाँ पर जो है मिडवाइफरी वेस्ट बंगाल जो है काउंसलर होना चाहिए। आ, आपको नॉलेज ऑफ जो है बंगाली साथियों और स्पीकिंग मतलब आपको जो है नेपाली भी आना चाहिए, इसने बोला है। और जो है आ, आपको इस लैंग्वेज को पता होना चाहिए, मतलब बंगाली आपको पता होना चाहिए। आगे देखिएगा, बोला गया है कि 18 से उनचालीस तक, कब कब एज क्या मांगा है, 18 से उनचालीस इसकी एज मांगा है। ओके चलिए ओके। आ, जो है अमाउंट की बात करें तो अमाउंट लगेगा दो सौ दस रुपये फॉर्म को फिल करने के लिए। ओके देखिएगा एज रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया हुआ है। मार्क्स की बात करें, ठीक है, तो आपका जो है एकेडमिक मार्क्स 75 यहाँ पर दिखा रहा है। एक्सपीरियंस ऐसा टोटल मिलाकर आपका 100 मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है। कितने मार्क्स का, 100 मार्क्स का पेपर होगा। यहाँ पर सारा जो है लिखा है कि ठीक है, ये सारा नोटिस है आप सभी के लिए, ये देखिए। चलिए second exam passing higher secondary school BSc nursing होना चाहिए, ये आपके लिए बोला यहाँ पर बोला गया। रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। तो ये फॉर्म है, डिप्लोमा वन ईयर वाला होगा तो वो भी चल जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है साथियों। तो ये एक फॉर्म है, तो ये देखिए ये तो एक ही है। अभी जो है आ, मैंने चौबीस सौ बताया है और यहाँ पर एडवर्टाइज अगर फर्स्ट पर क्लिक करोगे तो एडवर्टाइज फर्स्ट के लिए भी निकला है। देखिए यहाँ पर देखिए डाउनलोड मैंने करके रख लिया है, ये देखिए ये फर्स्ट में मैंने डाउनलोड किया था वही है, ठीक है। यहाँ पर मैं Post बता दूँ आपको, ठीक है, वो तो चौबीस सौ जो है अलग थी। और ये देखिए यहाँ पर आप लोग को बता दूँ, ये देखिए छत्तीस सौ आठ Post दिख रहे हैं, तो चौबीस सौ मतलब छः हज़ार प्लस वैकेंसी से, ठीक है बच्चा। तो आप लोग सभी लोग फॉर्म को फिल करिएगा, बहुत ही अच्छा है। तैयारी तो आपको पता है चल ही रही है आप लोगों की, तो ऐसे ही कंटिन्यू आपको रखना है। देखिए सभी कैटेगरी वाइज यह वैकेंसीज आई है, तो आप लोग आसानी से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैं आपको पुनः दिखा दूँ एक बार, ठीक है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये देखिए, इसकी official Western Bengal health recruitment board, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कीजिएगा और इस फॉर्म को ज़रूर फिल करिएगा। और कुछ भी क्वेरीज होती है तो कमेंट्स बॉक्स में आपको कमेंट्स करिएगा, ठीक है साथियों। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर है, ठीक है। ऑनलाइन अप्लाई अगर करना है तो यहाँ पर सिंपली करना है, लॉगिन करना है, मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
थैंक यू वेरी मच साथियों, जय हिंद। वीडियो अच्छा लगा होगा, वैकेंसीज के लिए अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।